मा, मा, मुझे बहुत भूख लगी है, प्यास भी बहुत लगी है, और मैं ठक भी बहुत गया हूँ, अगर तुम थोड़ा और चली, तो मैं मर जाऊंगा, मुझे नहीं मरना मा. यह कहानी है गरीब रमा की, जिसने एक बकरी रखी है, छम छम बकरी, जो बहुत ही प्यारी बकरी है, रमा का पती किशन बहुत ही बेकार इंसान है, हर समय नशे में डूबा रहता है, अपने नशे पूरे करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है, घर बार, जेवर, खेत, हर चीज तो वो बेच चुका था, अपने नशो की पूर्ती के लिए उसकी बीवी रमा एक बकरी के सहारे जी रही थी, जिसे अब वो अपना सब कुछ मानती थी, मानो वो उसके जीने का सहारा हो, रमा, अरे ओ रमा, थोड़ा पैसे दे दो, मुझे बहुत जरूरत है, हाँ पता है तुम्हारी जरूरतों का, कौन सी जरूरते हैं, नशे करने के लावा, तुम्हे कुछ और आता है क्या, जैसे तुम हो, शायद इसलिए भगवान ने हमें आलाद का सुख नहीं दिया, चिंता क्यो करती हो, बच्चे भी हो जाएंगे, पहले तुम थोड़े पैसे द आने जंगल चली जाती है, अब क्या करू, सेट के पैसे कहां से दू, उसने मुझे आज का समय दिया था, पैसे लोटाने का, अगर मैंने पैसे नहीं दिये, तो सेट मुझे मार देगा, अब तो रमा ने भी पैसे देने से इंकार कर दिया, किशन अभी सोची रहा था, कि त कि तुम्हें घसीट के सेट के पास लाय जाए, चल हमारे साथ, नहीं तो तुम्हारी गर्दन यहीं धड़ से अलग कर देंगे, नहीं, नहीं, मुझे माफ कर दो, मैं सेट के पैसे आज शाम तक लोटा दूँगा, मुझे बस थोड़ा समय दे दीजिए, ठीक है, अगर शा का समय तो मिल गया था, पर वो बहुत चिंतित था कि पैसे आएंगे कहां से, रमा चमचम को चराने जंगल गई थी, वहां से आते समय रास्ते में एक नाला आता है, अरे चमचम, क्या हुआ, तुम रुक क्यों गई, कोई बात है क्या, मालकिन, मैं ये नाला उचल के पार न मैं गर्वती हूँ, अब मुझे अपने साथ अपने बच्चे का भी ध्यान रखना है, इसलिए मैं ज्यादा उचल कूद नहीं कर सकती, क्या चमचम, सच में तुम गर्वती हो, ये तो बहुत खुशी की बात है मेरी बच्ची, मैं तो कभी मा नहीं बन सकी, मैं तो आभाग में ये खुशी है, जो तुम मा बनने जा रही हो, अब देखना, मैं तुम्हारा कितना ख्याल रखूंगी। ये ख्याल मेरे दिमाग में पहले क्यों नहीं आया, मेरे ही घर में इतनी मोटी ताजी बकरी थी, और मेरी उस पे नजर ना गई, अब यही बकरी मुझे इस परिशानी से बाहर निकालेगी, मुझे इस कर्ज से मुक्ति दिलाएगी। किशन उस सेट के पास चाता है, जिससे उसने अपने नशे के लिए कर्ज लिया था। आ गए तुम, इतनी तेर लगाई तुमने पैसे लोटाने में, लाओ, चल्दी मुझे मेरे पैसे दे दो। ले आओ तुम बकरी। शुक्र है, सेट बकरी लेने के लिए मान गया, अब बस किसी तरह से रमा को बेवकूफ बना के घर से बकरी को निकालना होगा। अगली सुभा, जैसे ही रमा चमचम को चराने जा रही होती है, कि तभी किशन उसे कहता है। अरे रमा, आज तुम रहने दो, मैं बकरी को चराने ले जाता हूँ। हैं, आज सूरज कैसे उल्टी तरफ से निकल पड़ा। रमा, मैंने सोच लिया है, अबसे मैं कोई नशा नहीं करूँगा, नशे में रखा ही क्या है, अबसे मैं भी घर के काब काच करूँगा, हर काम में तुमारा हाथ बटाऊँगा। मुझे यकीन है, मैं सुधर गया हूँ। अगर ऐसा है तो बहुत अच्छी बात है, मुझे बहुत खुशी है इस बात की, कि तुम सुधर गए हो। किशन रमा से जूट बोलके चम-चम को ले जाता है, और चम-चम को चराने नहीं, बलकि सेट के पास लाता है। ये किशन मुझे कहा लाया है, जरूर ये मुझे बेचने लाया है। अब मालकिन को कैसे पता चलेगा, कि ये मकार मुझे यहां लाया है। सेट जी, अब तो मैं कर्स से मुक्त हूँ ना, अब मैं जा सकता हूँ ना। किशन अपने आप में खुश था कि अब वो कर्ज से मुक्त है जब रमा शाम को उसे खाली हाथ पाती है तो वो देखती है चमचम उसके साथ नहीं है तो बहुत रोती है जूटे मकार इंसान मुझे बदलने का जहां सा दे के चमचम को यहां से ले गया कहा है मेरी बच्ची चमचम मुझे पता है जरूर तुने उसे अपने नशे के कर्ज खतम करने के लिए किसी को दे दिया है अरे कैसी पत्नी हो तुम पत्नियां अपने पती के लिए कुछ भी कर गुजरती है तुम एक बकरी नहीं दे सकती बेच दिया तो क्या हो गया मुसीबत के समय घर की चीज ही काम आती है तो यह बकरी मेरे काम आ गई कितने बुरे इंसान हो तुम कितने स्वार्थी हो अपने स्वार्थ के लिए कल मुझे भी बेच सकते हो चम चम में मेरी जान बसती है मैं तुम्हें छोड़ सकती हूँ पर उसे नहीं रमा जैसे तैसे चमचम का पता लगाती है और सेट के पास जाके बहुत सारी मिन्नत करती है, उसे वापस ले आती है, सेट सिपाही भिजवा के किशन को बुलवाता है, देख किशन, तुम्हारी पत्नी वो बकरी तो ले गई, अब मुझे मेरे पैसे जैसे मर्जी वैसे चाहिए, मैं तुम्हें एक दिन का समय देता हूँ, मुझे मेरे पैसे चाहिए, और याद रहे, ये तुम्हारा आखरी मौका है, अब मुझे पैसे नहीं मिले, तो तुम्हे मैं पुलीस के हवाले करवाऊंगा यह सब सुनके किशन बहुत खबरा जाता है नहीं, नहीं, näहीं मुझे जेल नहीं जाना यह सब तुम्हारी वज़े से हुआ है रमा ना तुम बकरी वापस लाती और ना सेट मुझे पुलीस के हवाले करवाने की बात करता अब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता तुम्हें पुलिस ले जाए या कोई मार डाले मैं अपनी चमचम और उसके बच्चे के साथ खुशी-खुशी रह लूँगी किशन बहुत चिंतत था कि वो पैसे कहां से लाए उसके पास बस एक ही दिन था ये बकरी ही मुझे यहां से बाहर निकालेगी रात होते ही जैसे ही रमा सो जाएगी इस बकरी को शहर ले जाकर कसाई को बेच तूँगा और जो पैसे आएंगे सेट को देखे अपनी चान बचा लूँगा रात को जैसे ही रमा सो जाती है किशन चुपके से चमचम के निवास में जाके उसको कसाई को बेचने के लिए ले जाने लगता है चुप हो जा बकरी नहीं तो मैं तेरे पेट में पल रहे बच्चे को मार दूँगा चुप चाप मेरे साथ चल चमचम बहुत डर जाती है और जैसे किशन कहता है वैसा ही करती है किशन उसे बहुत भगाता है जिस वज़े से गर्बवती चमचम की हालत बहुत खराब हो जाती है बस अब मैं नहीं चल सकती, बहुत ठक चुकी हूँ, अगर मैं और चली तो मैं मर जाओंगी आलसी बकरी, चलने में आलस करती है, चल दी चल, मेरे पास इतना समय नहीं है, मुझे तुम्हें कसाई को सौप के, पैसे लेकर सेट को देने है, चल जल दी किशन शाम से लेकर सुबह तक बकरी को चला-चला कर ठका देता है, सुबह जब रमा उठती है और चम-चम को नहीं पाती, तो बहुत परिशान हो जाती है किसी तरह उसे किशन के इरादों का पता चलता है, तो वो सेट का सहरा लेकर किशन को खोजती हुई आती है मा, मा, मुझे बहुत भूख लगी है, प्यास भी बहुत लगी है, और मैं ठक भी बहुत गया हूँ अगर तुम थोड़ा और चली, तो मैं मर जाओंगा, मुझे नहीं मरना मा रहम करो, रहम करो, इतने बेरहम ना बनो, मुझे महसूस हो रहा है, मेरा बच्चा बहुत भूखा प्यासा है, बहुत ठका हुआ है मुझे कुछ खाने दे दो, मुझे बहुत भूख लगी है, मैं थोड़ा और चली, तो मर जाओंगी, रहम करो किशन जोर जोर से चमचम को मारने लगता है चमचम गिर के बेहोश हो गई उसी समय रमा सेट और सेट के सिपाही भी वहाँ पहुच जाते हैं और सेट के कहने पे सिपाही किशन को बंदी बना लेते हैं चमचम उठो चमचम मैं आ गई हूँ अब तुमें कुछ नहीं होगा क्रोर इंसान तू अपने मतलब के लिए किसी भी हद से गुजर सकता है किसी मासूम बेजुबान जानवर तक की भी बली दे सकता है तेरे जैसा इंसान इस समाज में रहने लायक नहीं है सेट जी इस आदमी को कड़ी सी कड़ी सजा मिलनी चाहिए मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं है इससे मेरे आँखों से दूर करिए सेट किशन को पुलीस के हवाले करवा देता है रमा चमचम को घर ले जाती है उसकी देखबाल करती है जिससे चमचम और उसका बच्चा बिलकुल स्वस्थ हो जाते है रमा चमचम और उसके बच्चे के साथ खुश रहती है नंदू के घर में एक काले रंकी बक्री है जिसका नाम मही है उसके दो छोटे छोटे बच्चे थे जो बड़े ही चुलबुले थे नंदू की बेटी उन बच्चों के साथ खूब मस्ती करती थी, पर नंदू बहुत ही गरीब था, उसके पास इतने पैसे नहीं होते कि वो अपने परिवार को अच्छा खाना पीना खिला सके, रूखा सूखा ही सही, पर अपने परिवार को एक समय का खाना खिला ही लेता था इस बात से उसकी पतनी उससे हमेशा चिड़ी रहती थी, कि वो उन्हें अच्छा खाना नहीं खिला पाता ना जाने तुम्हें क्या दिक्कत है इन बेजुबान जानवरों से, तुम कुछ भी कहलो, मैं इनकी सेवा करना नहीं छोड़ सकता, अगर हम जानवरों की सेवा करेंगे न, तो इससे हमें बहुत सुक प्राप्त होगा, और रही अच्छे-च्छे खाने की बात, तो जितना मैं कर पाता हूँ, उतना ही खिला देता हूँ, और भागयवान, तुम चिंता ना करो, धीरे-धीरे सब ठीक हो जाएगा, हमारा भी समय बदलेगा, नंदू और उसकी बेटी को मही और उसके बच्चों से बहुत प्यार था, पर उसकी बीवी को मही एक आँख भी नहीं सु कितनी अच्छी खुश्बू आ रही है खाने की, कैसी किस्मत पाई है मैंने, कभी भी अच्छा खाना नहीं मिला खाने को, भगवान ऐसा निकम्मा पती किसी को भी ना दे, जो अपनी बीवी को अच्छा खाना भी ना खिला पाए, ऐसा करती हूँ, थोड़ी देर यही रु कि कर रही हो, चोरी करनेगा तो नहीं सोच रही हो ना? नहीं, नहीं, मैं चोर नहीं हूँ. चलो, चलो, निकलो यहां से. पडोसी नंदू की बीवी को वहां से निकाल देता है, फिर कुछी दिन बाद, उस पडोसी की बीवी बहुत बीमार हो जाती है, वो अपनी पतनी को बड़े तांत्रिक के पास ले जाता है, और जाड़ फूक करवाता है, पर उसकी पतनी सही नहीं होती. तबी एक तांत्रिक सेट को बताता है कि उसकी पतनी तबी ठीक हो सकती है, जब वो एक बहुत बड़ी पूजा कराएगा, जिसमें एक काली बकरी की बली लगेगी, जल्दी से जल्दी वो काली बकरी का इंतिजाम करे. काली बकरी तो गाउं में बस नंदू के पास ही थी, सेट नंदू के पास आता है, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? हाँ हाँ सेट जी, आ आ जाईए, पर आज हम गरीबों के घर में कैसे आना हुआ, आप तो हम जैसे लोगों की तरफ देखना भी पसंद नहीं करते? वो नंदू मेरी बीवी बहुत बीमार है, तांतरिक बाबा ने कहा है कि मेरी बीवी तबी ठीक होगी, जब काली बकरी की बली लगेगी, और मेरी नजर में तो सिर्फ तुम्हारे पास ही काली बकरी है, मैं तुम्हारे आगे हाथ चोड़ता हूँ, मेरी मदद करो, मैं तु नंदू सेट को बकरी देने से इंकार कर देता है और सेट को उल्टे पाव वहाँ से लोटना पड़ता है लेकिन इस बात से नंदू की बीवी नंदू पे बहुत गुस्सा करती है ये तुमने क्या किया सेट को बकरी देने से इंकार क्यों किया सेट हमें इतनी पैसी दे रहा था कि हम आराम से घर बैट के अच्छा अच्छा खाते वैसे भी तुम किसी काबल नहीं हो बीवी को कुछ उसकी पसंद का खिलाप आओ कैसी औरत हो तुम मैं जानता हूँ तुम्हें मही से दिक्कत है पर एक औरत होके तुम ये बात नहीं समझ रही हो कि उसके दो बच्चे हैं जो उसका दूद पीते हैं तुम चाहती हो मैं दूद पीते बच्चों को उनकी मां से अलग करके बली चड़ाने के लिए दे नंदू की पतनी भूल नहीं पाती उसे अच्छा अच्छा खाना था खाने की बहुत भूकी थी और इतने सारे पैसों का लालच भी था कि बकरी बेच के सेट खूब पैसे देगा एक दिन नंदू किसी काम से बाहर जाता है तबी नंदू की बीवी सेट के घर जाती है प्र नंदू की बीवी के साथ मही को लेने उसके घर जाता है उस समय मही अपने बच्चों को दूद पिला रही होती है अरे बस हुआ तेरा दूद पिलाना चल अब यहां से चलती बन महा महा ये लोग आपको कहां ले जा रहे हैं मा मेरे भी कुछ समझ में नहीं आ रहा कहां ले जा रहे हैं पता नहीं शायद मुझे बेच दिया पर इतने छोटे छोटे बच्चों की मा को कौन बेच सकता है भला ना जाने मालक भी कहां रह गए वरना वो मुझे को कभे बेचने नहीं देते नंदू की बीवी मही की रसी खोल के मही को सेट को सौब देती है मही और उसके बच्चे रोते रहते हैं मा, मा, हमें छोड़के ना जाओ, मेरे बच्चो, बच्चे मही के बिना तड़ते रहते हैं, नंदु की बीवी मही को बेचे हुए पैसो से खूप सारा राशन खरीत के लाती है, और अपनी पसंद के धेरो पकवान बना के बाहर बैट के खाने लगती है, अरे वा, कितने दिन नंदु की बीवी खाना खा रही होती है, कि तबी नंदु और उसकी बेटी आ जाते हैं, अरे ये तो मितने सारे पकवान कहां से खा रही हो, क्यूं, मैं अच्छे पकवान नहीं खा सकती क्या, हमारे घर में हमेशा रूखा सुखा ही बनता है, मैं इसलिए पूछ रहा पकवान कहां से आये बाबा बाबा मही नहीं मिल रही है और उसके बच्चे भी बहुत रो रहे हैं नहीं मिल रही क्या मतलब है कहां जा सकती है नंदू और उसकी बेटी मही को हर जगे तलाज करते हैं पर मही कहीं नहीं मिलती बताओ मही कहां है तुम ही घर पे थी मैं तुम् मर घर बैठे खा सकते हो मा तुम कितनी बुरी हो इतने छोटे छोटे बच्चों को उसकी मा से अलग कर दिया वो भे बली चढ़ाने के लिए अगर मुझे भे तुमसे कोई दूर कर दे तो ऐसा ना कहो बेटी तुझे मुझसे कोई दूरी नहीं कर सकता सेट तांत्रिक को बुला के अपनी बीवी के लिए पूजा करवा रहा होता है फिर जैसे ही मही की बली देने वाला होता है कि तभी नंदू और उसकी बेटी पुलीस को लेकर वहां पहुँच जाते हैं किरफतार कर लीजे इंस्पेक्टर सहब इस सेट और इस तांत्रिक को ये बेजुबान बकरी की पली दे रहे हैं नंदू मैंने इस बकरी के धेर सारे पैसे दिये हैं इंस्पेक्टर सहब खरीद के लाया हूँ मैं इस बकरी को ये लो सेट तुम्हारे सारे पैसे वापिस और हमें हमारी बकरी वापिस करो मैं पैसो के लालच में अंधी हो गई थी एक मा को उसके बच्चों से अलग करके पाप किया मैंने तुम पागल हो गए हो सब पूजा में विधान डाल रहे हो आप अंध विश्वासी ना बनिये आपकी पत्नी किसी बली से ठीक नहीं होगी आपकी पत्नी को मिर्गी की बिमारी है इसका इलाज सिर्फ और सिर्फ डॉक्टर ही कर सकते हैं हाँ सेट इस बिमारी का इलाज बस डॉक्टर ही कर सकते हैं तुम कितनी भी बलियां लगा लो तुम्हारी पतनी कभी ठीक नहीं हो सकती सेट तुम्हारी पतनी कैसे ठीक होगी जब तुम दूद पीने वाले बच्चों से उनकी मा को छीन के उसकी बली लगाओगे अंद विश्वास से बाहर निकलो और अच्छे से डॉक्टर से अपनी बीवी का इलाज करवाओ सब की बात का सेट पर असर होता है और वो बहुत शर्मिन्दा होता है कितना गलत करने जा रहा था मैं आज अगर आप लोगों ने सही समय पर आकर मुझे नहीं रोका होता तो मेरे हादों से कितना बड़ा पाप हो जाता अंद विश्वास में डूब गया था मैं कोई सही रहा दिखाने वाला नहीं था अब मुझे समझ में आ गया है कि मुझे अपनी पतनी का इलाज कैसे करवाना है ये लीजिए आप इस बकरी को इसके बच्चों के पास ले जाएए नंदु मही को घर ले आता है और बच्चे अपनी मा को देख के बहुत खुश हो जाते हैं इसके बाद नंदु की बीवी भी सुधर जाती है और फिर नंदु और उसकी बेटी की तरे मही और उसके बच्चों की खूब सेवा करती है यदि आप ऐसी कहानिया और देखना चाते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी सारी नई वीडियोस आप सबसे पहले देख सकें